जो 1932 खतियान लागू करने की बात थी उस पर मंद्री परिशद द्वारा आज निन्ने लिया गया और जिन व्यक्तियों का स्वेमका उनके पूर्वजों का नाम 1932 के या उससे पूर्व के सर्वे खतियान में दर्ज है वह स्थान्य की परिभाश्य अंतरगत आएगा वो स्थान्य निवासी कहलाएगा और ऐसे मामलों में जहां पर कोई व्यक्ति भूमी हीन है या फिर जो खतियान है वो पठने नहीं है या फिर खतियान उसके पास उपलब्द नहीं है तो ऐसे मामलों में उसकी पहचान ग्राम सभाद्वारा की जाएगी जो जारकन में प्रचलित भाशा रहन सान वेश भूशा संस्कृती परंपरा आधी के आधार पर खोगा और इसमें जो आरक्षन का जो प्रतिशत है अनुसूचित जाती 12 प्रतिशत अनुसूचित जन जाती 28 प्रतिशत अतियंत पिछडा वर्ग अनुसूचि एक 15 प्रतिशत पिछडा वर्ग अनुसूचि दो 12 प्रतिशत आरतिक रूप से कमजोर नागरिकों का वर्ग उपरियुक्त को छोड़ कर 10 प्रतिशत यहानिकि कुल 47 प्रतिशत आरक्षित कोटी से और खुली गुनागुन मेरित कोटी से 23 प्रतिशत ये विध्यक जारकन पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षन ब्रैकेट में अनुसूचित जातियों अनुसूचित जन जातियों एवं पिछड़े वर्गों के लिए अधिनियम 2001 में संशोधन हेतु विध्यक 2022 प्रस्ताव संख्या 43 जारकन के स्थानिय निवासी की परिभाशा एवं पहचान हेतु जारकन के स्थानिय व्यक्तियों की परिभाशा एवं परिनामी सामारिक, सांस्क्रितिक और अन्य लाभों को ऐसे स्थानिय व्यक्तियों तक विस्तारित करने के लिए विध्यक 2022 के गठन के संबन्ध में इसके तहत जो मुख्य प्रावधान है वैसे व्यक्ति जिनके पूर्वज का नाम 1932 तथा उसके पूर्व के सर्वे खतियान में दर्ज है उसके आधार पर स्थान्यता की परिभाशा रखी गई है और इसके लिए विधय का घठन किया गया है और जो भूमी हीन होंगे या खतियान उपलब्ध नहीं होने की स्थिती में अथ्वा खतियान यदि पठनिय नहीं है तो ऐसे मामलों में ग्राम सभा द्वारा पहचान किया जाएगा और यह भी विधयक है और इसे भी नवी सूची में भेजने का प्रस्ताव था जिस पर मंद्री परिशय द्वारा स्विक्रिती दी गई विधयक पारित होने के बाद इसे नवी सूचनी में समिलित करने है तो केंद्र से अनुरोध किया जाएगा इसको मैं इंग्लिश इंदी दोनों में पढ़ दे रही हूँ जारकन के स्थान्य निवासी की परिभाषा एवं पहचान हे तू जारकन के स्थान्य व्यक्तियों की परिभाषा और परिणामी सामाजिक, सांस्कृतिक और अन्य लाभों को ऐसे स्थान्य व्यक्तियों तक विस्तारित करने के लिए विधयक 2022 के गठन के संबन्द धन्यवाद